हेलो दोस्तों, laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए laptop के साथ। जो आज हम laptop लेके आए बड़ा ही धमाकेदार प्रोडक्ट है। जी हाँ, मैं आपको पहले दिखा देता हूं, ये है HP Omen। जी हाँ, आज हम इस laptop को अनबॉक्स करने जा रहे हैं। ये मैं आपको बता देता हूं, HP Omen है, Ryzen 7 6800H के साथ, 16 GB RAM, 512 GB SSD। लेकिन ये बहुत बड़ी चीज नहीं है, जो इसके अंदर जो सबसे बड़ी बात है वो है आठ जीबी का AMD Radeon double six five zero graphic card. जी हाँ, जो इस laptop को खास बनाता है वो इसका ग्राफिक कार्ड है आठ जीबी का। वो प्राइसेस बहुत बेटर है। ये हम आपको शुरू में नहीं बताएंगे, ये आखिर में बताएंगे। इतने अच्छे प्राइसेस के अंदर आपको HP ने omen सीरीज के अंदर अपना laptop दिया है, बहुत ही धमाकेदार प्रोडक्ट है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और इस laptop को अनबॉक्स करते हैं। लेकिन अनबॉक्स करने से पहले जो दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे बेल आइकन प्रेस करने से क्या होता है, कोई भी हम नई वीडियो अपलोड करेंगे किसी भी laptop की, नए नए लैपटॉप्स की हम वीडियोस लेके आते रहते हैं और बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाते हैं। जैसे हम वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। इससे कोई भी laptop की अनबॉक्सेस आपके लिए आ, मिस नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और मैं आपको ये भी बता दूं, ये laptop हमें HP Omen ने प्रोवाइड कराया है AMD की हेल्प से, और जो हमें मिला है ये है करोल बाग के अंदर omen प्लेग्राउंड। जी हाँ, laptop भी omen है और जहां से हमें मिला है वो स्टोर भी omen प्लेग्राउंड है। HP ने बहुत लिमिटेड क्वांटिटीज के अंदर omen प्लेग्राउंड को खोले हैं, जो आप देखेंगे कि हम पहले भी वीडियो अपलोड कर चुके हैं जहां पे gaming कंपटीशन ऑर्गेनाइज करता है HP। तो कभी भी आपने gaming laptop के साथ साथ कोई भी laptop लेना है तो एक बार इस स्टोर पे विजिट जरूर करिएगा। इस स्टोर पे आपको एक्स्ट्रा ऑफर्स भी मिलती हैं और आपको वैरायटी भी आपको ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे। मैंने देखा है बाकी स्टोर्स पे ऊपर दो या तीन gaming लैपटॉप्स लगे होते हैं, लेकिन यहाँ पे 10 से 20 gaming laptop आपको हमेशा डेमो पे दिखेंगे। अगर कभी आपने लेना है, आपने गेम इंस्टॉल करनी है तो वहां पे इंस्टॉल करके आप देख भी सकते हैं लेने से पहले। तो जी हाँ दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और करते हैं laptop को अनबॉक्स। तो दोस्तों laptop हमने अनबॉक्स कर लिया है, जैसे कि हर laptop में निकलता है, गिनी चुनी वही तीन और चार आइटम्स आपको मिलती है। जो सबसे पहले हमारे हाथ में आती है मैनुअल, जरूर पढ़िएगा इसे एक बार अलग अलग लैंग्वेज में। अगर आपको चाइनीज आती है तो आप पढ़ सकते हैं, इसमें चाइनीज में भी लिखा हुआ है। Power cord, heavy power cord है क्योंकि gaming laptop है, gaming laptop के साथ आपको एडेप्टर हैवी मिलता है, ज्यादा पावर लेता है, इसलिए पावर कोड काफी मायने रखता है। ये भी याद रखिए, कभी भी आपकी पावर कोड खराब हुए हो तो आप मार्केट से जेन्युइन पावर कोड लीजिएगा। लोकल जो पचास सौ रुपए की मिलती है वो बिल्कुल मत लीजिएगा, इससे आपका एडेप्टर और laptop खराब हो सकता है। ये देखिए, इसे तो laptop तो ऊपर उठा भी नहीं सकते, गिर गया तो पता चला स्क्रीन ही डैमेज हो गई।
ये अडेप्टर है, ऐसा लग रहा है एक किलो का तो वेट इसी का है। 280 वाट का पावर अडेप्टर, जी हाँ 280 वाट, क्योंकि gaming laptop है तो 280 वाट का तो पावर अडेप्टर आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, ब्लैक कलर के में लोडेड है laptop omen, हैवी है। देखिए omen laptop है, gaming laptop है तो वेट तो होता ही है। अप्रोक्सीमेटली 2.4 केजी का ये laptop है। कोशिश कर रहा है HP भी कि gaming लैपटॉप्स को भी थोड़ा सा स्लीक करा जाए। आप देखेंगे, आप ये मत कीजिएगा कि जी आपने पीछे laptop पवेलियन की और एनवी दिखाए थे, वो तो इससे भी कई पतले थे, आप इसको भी पतला कह रहे हो। gaming लैपटॉप्स के कंपटीशन में अगर मैं देखूं तो laptop काफी पहले से पतला हो चुका है। देखिए इसके बैक साइड में आप देखते हैं तो आपको पता चलता है कि कितना बड़ा वेंटिलेशन इसमें दे रखा है। gaming laptop में दो फैन होते हैं, जब बैक पैनल ओपन करेंगे आपको दिखाएंगे दो फैन लगे हुए होते हैं, इसी वजह से इसका जो वेंटिलेशन है वो थोड़ा सा आपको बड़ा मिलता है। रबड़ भी हैवी होती है, थोड़ा सा ये जो आपकी टेबल टॉप होता है उससे थोड़ा सा एयर में रहता ही रहता है। साइड से भी आप देखेंगे तो साइड में भी आपको एक वेंटिलेशन भी है, पोर्ट्स भी है, दोनों पोर्ट्स मिल जाते हैं। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे तो देखिए omen की बिल्ड क्वालिटी की बात करनी आपको बेकार है, क्योंकि HP का सबसे प्रीमियम gaming लैपटॉप्स आपको मिलते हैं और HP कभी भी अपने लैपटॉप्स के साथ क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, इसलिए omen के साथ आप कभी भी मत पूछिएगा कि क्वालिटी कैसी है। बेस्ट क्वालिटी हमेशा मिलती है, बिल्ड क्वालिटी हमेशा आपको बेस्ट मिलेगी। एक हाथ से ओपन करके देखते हैं, एक हाथ से ओपन हो गया है, इसके अंदर आपको ये मिलता ही है। तो चलिए दोस्तों laptop बूट करेंगे। इतने में आपको पोर्ट्स देखते हैं, laptop में आपको omen ने क्या-क्या पोर्ट्स रखे हैं, उसके बाद पोर्ट्स के साथ साथ आप हमको कॉन्फ़िगरेशन, उसके बाद laptop का बैक पैनल ओपन करके आपको दिखाते हैं। laptop के राइट साइड में आपको जो सबसे पहला पोर्ट मिलता है वो यूएसबी का है, जिसमें आपको साइन मिलता है, पावर भी आपको इसके अंदर मिलती है। सेकंड पोर्ट है आपका ten by hundred by thousand R J forty five LAN connect करने के लिए, gaming laptop है तो आपको ये मिलेगा ही। फिर आपको वेंटिलेशन दिखाई दे रहा है, फिर आपको मिलता है थ्री पॉइंट फाइव एम एम का कॉम्बो ऑडियो और वीडियो के लिए, basically audio headphone mic connect करने के लिए, और एक आपको मिलता है SD media card reader. Laptop के लेफ्ट साइड में आपको सिर्फ दो पोर्ट मिलते हैं, दोनों ही दोनों यूएसबी हैं, 3.0 यूएसबी आपको मिलता है इसमें। laptop के बैक साइड भी आपको पोर्ट्स इसमें देखने को मिलते हैं। जो सबसे पहला पोर्ट है वो चार्जिंग के लिए है, laptop चार्ज करने के लिए। फिर HDMI display port आपको मिलता है 2.1, दो आपको मिलते हैं super speed type C 10 Gbps signalling rate के साथ आपको दो इसमें टाइप सी भी पोर्ट मिलते हैं।
तो दोस्तों laptop की कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, आपको HP ने इसमें क्या-क्या दिया है। बात करेंगे प्रोसेसर की तो सबसे पहले आपको मिलता है Ryzen 7 6800H processor है विद रेडियन graphics के साथ। अगर बेस स्पीड भी इसकी 3.2 गीगाहर्ट्ज़ है, जी हाँ, अगर आप देखेंगे बेस स्पीड भी नॉर्मली हमें 2.4 2.5 मिलती है, इसकी बेस स्पीड ही 2.3.2 गीगाहर्ट्ज़ है। अगर मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे तो वो आपकी है इसके अंदर 4.7 गीगाहर्ट्ज़।
कोर्स की बात करेंगे तो 8 कोर्स है। देखिए ये AMD का प्रोसेसर है, कभी भी इसमें आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा कि 8 कोर मार्केट में intel के अंदर 10 12 कोर मिल जाते हैं। उनमें अगर 12 कोर मिल रहा है तो उसमें 4 आपके परफॉर्मेंस कोर होते हैं, 8 एफिशिएंट कोर होते हैं। लेकिन ये AMD का प्रोसेसर है तो इसके अंदर जो आपको कोर्स मिलेंगे वो 100% परफॉर्मेंस कोर मिलते हैं, यानी 8 कोर है तो 8 के 8 परफॉर्मेंस कोर है। लॉजिकल प्रोसेसर की बात करेंगे तो 16 इसमें आपको लॉजिकल प्रोसेसर मिलते हैं और एल थ्री कैशे आपको मिलती है 16 एमबी की। बात करेंगे दोस्तों मेमोरी की तो 16 जीबी इसमें है 4800 मेगाहर्ट्ज की। जी हाँ, DDR5 आपको इसमें रैम मिलती है। दो स्लॉट्स हैं, दो के दो यूज्ड हैं। जब laptop का बैक पैनल ओपन करेंगे तो आपको दिखाएंगे इसमें। एसएसडी की बात करेंगे तो 512 जीबी की आपको एसएसडी मिलती है, जिसके अंदर कैपेसिटी है 477 जीबी की। सैमसंग की इसमें आपको देखेंगे तो सैमसंग की इसके अंदर आपको एसएसडी मिलती है। graphics जीपीयू 0, देखिए ये है डेडिकेटेड graphics इस laptop का सबसे main part. AMD Radeon RX double six five zero M, eight GB D D R six. जी हाँ, डेडिकेटेड graphics इसके अंदर एट जीबी है और शेयर्ड है seven point six GB, total fifteen point six GB. देखिए आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, काफी लोगों को AMD Radeon graphics के बारे में थोड़ा सा कम पता होता है। मोस्टली अगर ग्राफिक का नाम आता है तो हम ग्राफिक का जिक्र आता है तो हम हमेशा यही सोचते हैं nivdia graphics. जी हाँ, AMD के graphics बहुत पावरफुल होते हैं। जितने भी एनिमेशंस, अ, स्टूडियोज वगैरह होते हैं या आपने वीडियोस देखी हैं, editing करती हैं, अगर आपने बाहुबली मूवी देखी है तो वो मूवी भी जो एडिट हुई हुई है मोस्टली उसके अंदर AMD के ही graphics यूज हुए हुए हैं। AMD बड़े पावरफुल graphics बनाता है, जैसे इसमें AMD Radeon RX six double six five zero M बहुत हैवी graphics आपको इसमें मिलता है, eight G B D D R six. इसमें दूसरा एक और आप देख सकते हैं AMD Radeon TM graphics, जिसमें डेडिकेटेड जीपीयू 512 एमबी। आप देखिए यहाँ पे बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, डेडिकेटेड वहाँ आठ जीबी दिखा रहा था, ये 512। देखिए AMD अपने हर प्रोसेसर के अंदर graphics की मेमोरी भी देता है डेडिकेटेड, जो इसके अंदर 512 है। ये जो 512 एमबी डेडिकेटेड वो प्रोसेसर का पार्ट होती है, और जो अभी हमने देखी थी यहाँ पे जीपीयू 0 के अंदर ये एक डेडिकेटेड चिप लगी हुई होती है। जब laptop ओपन करेंगे तो आपको ये चिप मैं दिखाऊंगा, तो इसमें आप बिल्कुल भी, अ, परेशान मत होइएगा। और ये 512 एमबी, कहने को 512 एमबी है, लेकिन ये बहुत बहुत मदद करती है, बहुत हेल्पफुल होती है परफॉर्मेंस देने के अंदर।
अभी जब हम कॉन्फ़िगरेशन देख रहे थे, जो वॉइस आप सुन रहे थे, हमने वो इसी laptop के माइक से रिकॉर्ड करी थी, जिससे आपको ये क्लियर हो जाए इसकी माइक की क्लैरिटी भी। देखिए अगर हम इसकी स्क्रीन की बात करेंगे तो 16 इंचेस का फुल एचडी डिस्प्ले आपको HP इसमें देता है, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाई 1080 आपको मिलेगा। हर्ट्ज की बात करेंगे तो 144 हर्ट्ज की स्क्रीन आपको इसमें मिलती है। 7 ms response time है, IPS डिस्प्ले है, micro-edge है, anti-glare है, Low Blue Light है।
और nits की बात करेंगे 300 nits है, 100% sRGB के साथ आपको इसमें HP ने डिस्प्ले दिया, यानी कंप्लीट पैक आपको इसमें मिलता है। कैमरे की बात करेंगे तो इसमें HP wide vision 720p HD camera with temporal noise reduction and integrated dual array digital microphones के साथ आपको मिलता है। कीबोर्ड अगर हम इसमें देखते हैं तो HP इसके अंदर full size 4 zone RGB backlit keyboard आपको इसमें देता है। माइका सिल्वर कलर के अंदर है। 26 की रोल ओवर एंटी घोस्टिंग की टेक्नोलॉजी के साथ आपको इसमें कीबोर्ड मिलता है। तो चलिए दोस्तों laptop का बैक पैनल ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं। देखिए हम एक एक डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के laptop भी आपके लिए न्यू के new laptop back panel open करके आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों laptop हमारा ओपन हो गया है, तो चलिए आइए आपको इसके पार्ट्स दिखाते हैं। देखिए gaming laptop है, gaming laptop में तो एज एक्सपेक्टेड आपको दो फैन मिलेंगे ही। एक फैन आपके साथ कनेक्टेड है graphics के साथ और एक प्रोसेसर के साथ। दोनों फैन अलग-अलग के लिए हैं क्योंकि graphics भी काफी हीट करता है। यहाँ आपको दो रैम दिखाई दे रही है, सोलह जीबी रैम है, आठ आठ जीबी की दो रैम है। आप अपग्रेड करना चाहें तो कर सकते हैं, आप सोलह सोलह जीबी या बत्तीस बत्तीस जीबी की दो रैम भी लगा सकते हैं। यहाँ आपको एक एसएसडी दिखाई दे रही है, जो हमने देखा अभी पाँच सौ बारह जीबी की एसएसडी है, यहाँ पे वो लगी हुई है। एक यहाँ पे स्लॉट हमें खाली दिखाई दे रहा है, आप यानी कि एक एसएसडी बिना रिमूव करे अपग्रेड करना चाहें तो कर सकते हैं, आपको एग्जिस्टिंग एसएसडी निकालने की जरूरत नहीं है। जहाँ एसएसडी लगी हुई है उसी के साथ में आपको वाईफाई भी दिखाई दे रहा है, वाईफाई 6 इसमें आपको मिलता है। और आपको इसके अंदर देखिए बैटरी, कितनी बड़ी बैटरी आपको दिखाई दे रही है, 70 वर्क आवर की आपको इसमें बैटरी मिलती है जो HP ने इस laptop में दी है। gaming laptop में ज्यादा पावर कंज्यूम करता है, इसीलिए बैकअप के लिए आपका जरूरी है। आपको दो यहाँ पे स्पीकर्स भी दिखाई दे रहे हैं, एक लेफ्ट में एक राइट के अंदर। देखिए आज हमने अनबॉक्स किया HP Omen N double zero seven nine A X, जिसकी हमने स्पेसिफिकेशन देखी, हमने बैक पैनल भी ओपन करके देख लिया। अब laptop के अगर review की बात करें तो देखिए laptop के अंदर मैं बड़ी देर से सोच रहा था कि इसमें क्या कमी निकालूं, लेकिन मैं निकाल नहीं पाया।
रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे।
देखिए अगर हम बात करेंगे हमें gaming laptop में क्या चाहिए, प्रोसेसर चाहिए, हाई प्रोसेसर आपको इसमें मिल रहा है 6800H। रैम चाहिए DDR5 आपको रैम मिल ही रही है, राइट राइट। एसएसडी 512 जीबी है, गेमर्स के लिए 512 जीबी काफी होती है, आप अपग्रेड करना चाहें तो अपग्रेड कर सकते हैं, राइट। उसके बाद स्क्रीन, स्क्रीन आपको 100% sRGB मिल रही है, आपको 144 Hz स्क्रीन इसके अंदर मिल रही है, तो आपको यहां भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
laptop के अंदर अगर आप देखेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम Windows 11 आपको लाइफ टाइम मिल रहा है, Microsoft ऑफ़िस आपको लाइफ टाइम मिल रहा है। graphics की बात करेंगे, देखिए अगर gaming laptop है तो graphics पे हमारा सबसे ज़्यादा फोकस होता है, क्योंकि gaming laptop के अंदर graphics ही मेन होता है। आठ जीबी डी डी आर सिक्स का graphics आपको मिल रहा है AMD Radeon double six five zero M. आपको और क्या चाहिए? मतलब मैं सोच रहा था कि कुछ ना कुछ कि कहीं ना कहीं तो मैं देखूँ इसके अंदर कहाँ कमी रह गई है, लेकिन मैं इसके अंदर कोई भी कमी पा रहा, अभी तक तो नहीं निकाल पा रहा, फ्यूचर में निकलेगी तो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा। इसके अंदर अगर आप देखेंगे कीबोर्ड तो भी आपको आरजीबी बैकलिट कीबोर्ड भी आपको इसके अंदर मिल रहा है। तो देखिए अगर हम परफॉर्मेंस देखें तो ये ओवरऑल एक HP ने एक सारी स्पेसिफिकेशन निकाल के आपको एक में दे दी है। देखते हैं इतनी सारी स्पेसिफिकेशन, हाई एंड स्पेसिफिकेशन के साथ आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे ये laptop एक लाख पचास हजार, एक लाख साठ हजार के आसपास होना ही चाहिए। पहले मैं भी सोच रहा था, लेकिन जब मेरे को एग्जैक्ट वैल्यू पता चली तो ये laptop सिर्फ आपको मार्केट के अंदर एक लाख दस हजार रुपए के आसपास मिल जाएगा। जी हाँ, एक लाख दस हजार में आपको एक gaming laptop सर्च कर रहे हैं तो बिल्कुल ये सर्च यहाँ पे आके खत्म हो जाती है। और HP इसके साथ आपको वन ईयर ऑन साइट की वारंटी देता है। अगर आपने ये laptop लेना है तो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, कुछ स्टोर्स की डिटेल्स दे रखी है, उसमें फोन नंबर भी है और जहाँ से हमें ये laptop मिला है HP Omen प्लेग्राउंड पे आप एक बार जरूर सर्च करिएगा। यहाँ पे एक बार जरूर प्राइस आप कंफर्म जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ प्राइस मार्केट में जो हमने देखा है कि आपको बेटर ही मिलते हैं और अगर आप हमारा रेफरेंस देंगे तो शायद आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाए। HP इसके साथ वन ईयर की वारंटी देता है। आप अपग्रेड कराना चाहें तो अपग्रेड भी करा सकते हैं, आपकी टू ईयर एक्सटेंडेड कराना चाहे, आप एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन लेना चाहें, आप कुछ भी इसके साथ ले सकते हैं। Time to time offers change होती रहती है, जो आपकी जब भी आप HP वर्ल्ड पे जाएँगे या omen प्ले ग्राउंड, अगर आप omen laptop ले रहे हैं तो omen प्ले ग्राउंड पे एक बार जरूर चेक करिएगा। HP ने आजकल अपने स्टोर्स खोल रखे हैं, जब भी आप omen प्ले ग्राउंड पे जाएँगे तो वहां पे एक्सटेंडेड वारंटी के बारे में जरूर पूछ लीजिएगा। बहुत ही नॉर्मल प्राइस, नॉमिनल प्राइस के अंदर HP अपने laptop की वारंटी अपग्रेड आपको करके देता है। जब भी आपने वारंटी लेनी हो तो सिर्फ HP से ही लीजिएगा, थर्ड पार्टी बिल्कुल मत लीजिएगा, क्योंकि उसमें आपको वारंटी लेने में बहुत ही प्रॉब्लम आएगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और जो दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। हम और हमारी टीम बड़ी मेहनत करती है लैपटॉप्स को लेके आने में और उनका बैक पैनल ओपन करके उनकी स्पेक्स चेक करने में, उनको review करने में। तो ये जो आपका सब्सक्रिप्शन होता है ये हमारा हौसला बढ़ाता है। फ्यूचर के अंदर भी हम नए नए लैपटॉप्स की वीडियोस आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ। जय हिंद।